क्या करेंगे? लेकिन नहीं, आप जानबूझकर गरीब पिछड़ा लोगों को आप परेशान कर रहे हैं। तो खैर कोई बात नहीं, आपके वोट से देश में प्रधानमंत्री बना है, आपके वोट से राज्य में मुख्यमंत्री बना है। अगर आप विधायक को नहीं जिताएंगे तो ये मुख्यमंत्री नहीं बनेंगे, अगर आप सांसद को नहीं जिताएंगे तो देश में प्रधानमंत्री नहीं बनेंगे। तो वोट कौन देता है? और आप देते हैं। जितना आपके वोट में ताकत है उतना ही ताकत इस देश के प्रधानमंत्री के भी वोट में उतना ही ताकत है। इस भारत में जो सबसे अमीर व्यक्ति है, चाहे वो मुकेश अंबानी हो या रतन टाटा हो या अभी नए अडानी आ गए हैं, इनका भी वोट का उतना ही ताकत है जितना एक मछली मारने वाले का बेटा का वोट में ताकत है, उतना ही उनके भी वोट में ताकत है। लेकिन आप अपने वोट का पहचान नहीं कर पा रहे और आपने पहचाना, अपनी ताकत को दिखाया तो आप Bihar में सरकार बना ही तो लिए थे, आप सरकार का हिस्सा बन ही गए थे, लेकिन दुश्मन को आपके घर में चोरी कर दिया, डाका कर लिया। तो खैर कोई बात नहीं, वो विधायक आए थे, जीते, कल चले गए। हमारा पार्टी वहीं का वहीं है। यहाँ पे बड़े संख्या में युवा साथी देख रहे हैं, देखने के लिए मिल रहा है। आप लोगों को अगर कुछ करना है, आपके आने वाले पीढ़ी के लिए कुछ बना करना है, तो आपको आज संघर्ष करना पड़ेगा। अगर आज हमारे पूर्वज आज से तीस साल चालीस साल पहले संघर्ष कर लेते, लालू प्रसाद यादव जी के जैसे तीन तीन बार Bihar में मुख्यमंत्री बन जाते, तो आज हमारा समाज का ये हाल नहीं होता। हम ये नहीं कह सकते कि हमारे पूर्वज मेहनत नहीं किए, वो किए होंगे, लेकिन जिस तरीके से मेहनत करना चाहिए उसमें कहीं ना कहीं कमी होगा, इसलिए नहीं कर पाए। आज आपके पास मौका है संघर्ष करने का, इसका लाभ आपको नहीं मिलेगा, लेकिन आपके आने वाला पीढ़ी को मिलेगा। आज देखिए, लालू जी ने एक साम्राज्य खड़ा कर दिया। आज उनके सुपुत्र तेजस्वी प्रसाद यादव जी घर बैठे बैठे मुख्यमंत्री का सपना देख रहे हैं। और हम, हमारे पिताजी और हमारे माताजी तो मुख्यमंत्री थे नहीं, हम तो मछली मारने वाले का बेटा है और हम संघर्ष कर रहे हैं, रोड पे घूम रहे हैं, इधर से उधर घूम रहे हैं, अपने लोगों को जगा रहे हैं, और वो घर बैठे बैठे मुख्यमंत्री बन रहे हैं। तो ये क्यों हो रहा है? क्योंकि उनके पूर्वज ने उनके लिए काम किया है और आपके पूर्वज नहीं किया। आज शायद मेरा भी पिताजी पहले मुख्यमंत्री रहते तो आज हमको इतना परेशानी नहीं करना पड़ता। इसलिए साथियों, आज आप और हम को मेहनत करना पड़ेगा। आज अगर आप और हम मेहनत करेंगे तो आने वाले समय में आपका बेटा इस धरती पर राज करेगा। और आज अगर हम मेहनत नहीं करेंगे तो आने वाले समय में जिस तरीके से आज आप धूप में, गर्मी में आप रोड पे घूम घूम कर अपने पार्टी को मजबूत कर रहे हैं, आज हम धूप में पसीना बहाकर आपके साथ हैं, तो इसी तरीके से आपके आने वाला पीढ़ी भी परेशान रहेगा, लेकिन वो नहीं कुछ कर पाएगा। इसलिए साथियों, ये मौका अच्छा है, लोकतंत्र में जिसके पास ज्यादा संख्या है वही राजा बनता है। पहले राजा के घर में बच्चा जन्म लेता था तो राजा बनता था, लेकिन अभी बदल समय बदल चुका है। अभी आप एक गरीब मछुआरा का बेटा भी देश का मुख्यमंत्री, देश का प्रधानमंत्री और राज्य का मुख्यमंत्री बन सकता है और पंचायत का मुखिया बन सकता है। तो इसके लिए संघर्ष करने की आवश्यकता है। और आप लोगों ने भरपूर, जितना मुझे हमने सोचा नहीं उससे ज्यादा आप लोगों ने हमें साथ दिया है। आज Bihar के इतिहास के पन्ना पलट लीजिए, कोई भी Bihar में एक से एक बड़े बड़े नेता हुए हैं जिसको मैं आज आदरणीय मानता हूं, उनको मैं पूजता हूं, चाहे वो कर्पूरी ठाकुर जी हो या हमारे जयप्रकाश जी हो, एक से एक महान नेता हुए हैं। लेकिन जो सनप मल्ला किए हैं वो भी अपने आप में कम नहीं है। छह साल में दो हज़ार चौदह से लेकर दो हज़ार बीस में मैंने इतनी बड़ी लकीर हमने खींच दिया कि एक निषाद मल्ला का बेटा ने Bihar में मुख्यमंत्री बनाने का काम किया और अपने दम पर हम मंत्री बने। हमें कोई मंत्री नहीं बनाया। ये मुख्यमंत्री हो या कोई पार्टी, गलतफहमी का शिकार ना हो, हमें कोई मुख्यमंत्री मंत्री नहीं बनाया, हम अपने दम पर हम मंत्री बने। और पहले तो हमने आपको मुख्यमंत्री बनाया, फिर आपने हमें मंत्री बनाया। तो इसलिए कोई गलतफहमी ना, अपने दम पर हमने बना। आज से पहले क्या होता था, बीजेपी के रहमो करम पर कोई विधायक और मंत्री बनते थे, आर जे डी के रहमो करम पे कोई विधायक मंत्री बनते थे, या जे डी यू के रहमो करम पे कोई विधायक मंत्री होते थे और कहते थे कि हमारी बात चपरासी तक नहीं सुनता। लेकिन हमने अपने दम पर बना और अपने दम पर मैं काम कर रहा था साथियों। और आने वाले समय में भी अपने दम पर आप लोगों के सहयोग से आने वाले समय में आज चार बना था ना, कल चालीस बनाएंगे। एक समय आएगा एक सौ पच्चीस अपने दम पर बनाएंगे और निषाद मल्लाह बिन बेंदा नुनिया मल्लाह का बेटा Bihar का मुख्यमंत्री होगा। आज मैं आया तब ना नब्बे परसेंट अति पिछड़ा के लिए अनुदान देने का काम किया। तो इसलिए साथियों आपको लड़ाई लड़ना पड़ेगा। आज आपने देखा एक महीना पहले हमारे समाज में दो बच्चे को मार के फेंक दिया था कुआं में। मैंने थाना पे पहुंच गया और थाना से लेकर डी जी पी तक तो हरकम में आ गया और सभी ने कहा कि मैं तुरंत इसके ऊपर कार्रवाई करता हूं। और अभी हमारे साथी ने कहा कि जब मैं मंत्री बना था आपके अगल बगल में कोई घटना हुआ था, उस घटना पे मुझे बड़ी अच्छी तरीके से पता है, मैंने टीम को भेजा था और उस समय मैं खुद सरकार था। आप सरकार का और विपक्ष का काम समझना पड़ेगा। सरकार हम खुद ही थे, क्योंकि ये गलती जो हुआ उसका जवाबदेही सरकार को लेना है। और मुझसे जितना हो सकता था थाना, पुलिस, एस पी, डी एम हर किसी को फोन करके जितना होना था उस पर मैंने काम किया था। क्योंकि मैं सरकार में रहकर धरना प्रदर्शन नहीं कर सकता हूं। उस समय में हमारे संज्ञान में जो भी चीज आएगा उसको ठीक करने का दायित्व सिर्फ हमारे पास होता है, क्योंकि मैं खुद ही सरकार हूं। मैं किसका विरोध करूंगा? हाँ, आज क्योंकि मैं सरकार में नहीं हूं, आज मैं विरोध में, आज सरकार कुछ भी गलत करेंगे तो उसके लिए रोड पे धरना प्रदर्शन विरोध पे मैं बैठूंगा, क्योंकि आज मैं विपक्ष में हूं। और आपने देखा जब दरोगा नहीं सुन रहा था तो मैंने थाना पे पहुंच गया। और इसी तरीके से कोई घटना होगा तो उस जगह हम पहुंचेंगे। और जब सरकार है तो हम तो ऑर्डर देते हैं, जब हम सरकार में रहते हैं तो ऑर्डर देते हैं। लेकिन आप ये भी मानिए, पूरे Bihar में आठ हजार तीन सौ पंचायत है, तेरह चौदह सौ आपके नगर में वार्ड है। हमेशा समस्या तो हर जगह है, हर घर में है, उसको एक आदमी कैसे दूर करेगा? आपको मुकेश साहनी जैसे हर जिला में दो चार दस बनाना पड़ेगा, उसको पैदा करना पड़ेगा। आपके सैकड़ों दर्जनों में विधायक बनाना पड़ेगा, आपको दर्जनों में मंत्री बनाना पड़ेगा, आपको अपना सरकार बनाना पड़ेगा, तब जाके होगा। हर गांव में जैसे आज यादव भाई मजबूत है, उसी तरीके से हर गांव में आपको मजबूत होना पड़ेगा। और ये कहां से होगा? जब तक आप सरकार में नहीं आएंगे तब तक ये नहीं होगा। इसलिए साथियों, आप हमेशा तीन सौ पैंसठ दिन आपस में लड़ जाइए, झगड़ जाइए। एक घर में होता है, भाई भाई में लड़ाई होता है, लेकिन जब चुनाव का समय आए, वोट का समय आए, संगठन का समय आए, अगर आपस की भाईचारा का समय आए, तो हर चीज को भूलकर अपने लोगों के पीछे खड़ा हो जाइए। देखिए आज आप कहां आगे निकल जाएंगे। आज मुकेश साहनी इतने बड़े बड़े नेता को धूल चटा रहा है, इसलिए नहीं कि मैं शाहरुख खान के जैसे दिखता हूं, मैं तो गरीब मछुआरा का बेटा हूं। मैं इसलिए आज लोगों को परेशान करता हूं क्योंकि आप लोग हमारे पीछे हैं। इसलिए मैं आज मजबूत और ताकतवर व्यक्ति समझता हूं। और जिस रोज आपका ताकत हमसे पीछे से हट जाए, उस रोज मैं अकेला रह जाऊंगा, और जब मैं अकेला रह जाऊंगा मैं लड़ाई नहीं लड़ पाऊंगा।
नमस्कार साथियों, एक बहुत महत्वपूर्ण जानकारी आप लोगों को देने के लिए आया हूं। लखनऊ के अंदर मात्र छह सौ रुपये से बारह सौ रुपये स्क्वायर फीट के बहुत सस्ते प्लॉट और जिस रेंज में आप लोग चाहें और जितने क्षेत्रफल के आप लोग चाहे, चाहे छह सौ स्क्वायर फीट हो, आठ सौ हो, एक हज़ार हो, बहुत सस्ते दामों में लखनऊ के अंदर आप लोगों को मिल रहे हैं। जल्दी से अपना फ़ोन उठाइए और इस नंबर पे फ़ोन करिए जो डिस्प्ले हो रहा है, कहीं ये मौका आप लोगों के हाथ से छूट ना जाए और फिर आ, मौका अगर एक बार आप लोगों के हाथ से छूट गया तो बहुत सारी चीज़ें छूट जाएंगी। तो देर मत कीजिए, जल्दी से अपना फ़ोन उठाइए और इस नंबर पर संपर्क कीजिए। धन्यवाद।
अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल को ऑन करें। तो चलिए मिलते हैं आप लोगों से। चैनल को प्यार और देते रहिए अपना साथ। कल फिर मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।